नेमारे लेखक और पूर्व राजिसबा सांसदवल बीर पुंच की किताब नेरेटिव का माया जाल का संक्य सरकारे वाहक दत्तात्रे होसबोले और केरल के राजिपाल आरफ मौहमत खार ने विमोचन किया। दली में आयो जुद कारे करम भी आरफ मौहमत खार ने कहा कि मठो और बिल्निंग बनाने से कुछ नहीं होता बलकि विचार से देश और समाज में परिवर्तन आता है। वहीं दत्तात्रे होसबोले ने कहा कि गलत नेरेटिव की वज़े से आज भी लोग मार्सक गुलामी से बाहर नहीं आपा रहे। लेखक बलबीर पुंचने कहा कि देश की ज़्यादतर समस्याओं की जड़ नेरेटिव के दूशत होने की वज़े में ही छिपी है। कैसे नेरेटिव समाज की सोच पर असर डालते हैं। और केरल के राजपाल आरिफ मुहम्मद खान ने किताब का विमोचन किया। इस मौके पर आरिफ मुहम्मद खान ने कहा विचार से देश और समाज में परिवर्तन आता है। इसमें कोई चीज तो है कि दुनिया में दूसरी पुरानी संस्कृतियों का आज उन देशों से कोई संबन नहीं है। हमारी सिर्फ पिराचीन संस्कृति नहीं है बलके मिर्तिउंजे संस्कृति है। जिसमें कंटिनुईटी है। उधर अपने संबोधन में संग के सरकारिवा दत्तत्रे होस बोले ने कहा कि देश अंग्रेजों की गुलामी से तो आजाद हो गया लेकिन मानसिक्ता से आजाद होना अभी बाकी है। पिछले सो डेड़ सो साल से खास करके पिछले 75 वर्चों में स्वतंत्र बारत के स्वतंत्रता की बुद्धी जीवी लोगों ने दुनिया के सामने परोस दिया। इसलिए संस्कृत को हटा हो। इसलिए संस्कृत का हटा है तो विचार भी हट गया। वहीं किताब के लिखक बलबीर पुंज ने कहा कि देश की जादातर समस्याओं की जड़ नेरेटिव के दूशित होने में चिपी है। तो अगर इस देश को आगे जाना है, विक्सित होना है, अगर इस देश को बने रहना है, तो बहुत अवशक है कि जो अंग्रेजों ने जूट और अर्ध सत्य पर अधारिक नेरेटिव बनाए थे, उनको धवस किया जाए। देश की समस्याओं और आज के दौर में नेरेटिव की भूविका पर प्रकाश डालती इस किताब में, मैं कौन हूँ और भारतिता की अस्ति पहचान को तलाशने की कोशिश की गई है।